हेलो दोस्तों, Gate Smashers में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं एक अनाउंसमेंट करने जा रहा हूं और ये अनाउंसमेंट है उन स्टूडेंट्स के लिए जो ugc net december 2019 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ, और बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहें। यहाँ पे मैं मान के चल रहा हूं कि आपने कंटेंट जो है वो ऑलरेडी प्रिपेयर कर लिया होगा, चाहे आपने ऑफलाइन मेथड से या ऑनलाइन मेथड से अपना कंटेंट जो है वो कहीं ना कहीं आपने प्रिपेयर कर लिया। लेकिन अपने आप से क्वेश्चन पूछो कि क्या आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि आप डेफिनेटली क्रैक कर पाएंगे ugc net with JRF? अगर हाँ तो वेल एंड गुड, लेकिन मोस्ट ऑफ the students को अभी भी अंदर क्या आया होगा? नहीं। और ये क्यों आ रहा है? ये इसलिए आ रहा है कि आपने कंटेंट तो प्रिपेयर कर लिया लेकिन उस कंटेंट को अभी तक अप्लाई नहीं करके देखा। और वो अप्लाई कब होगा? जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। और यही एक पॉइंट है जहां पे students, most of the students, even मैं अगर अपनी भी बात करूं तो मैं भी पास्ट में इसी पॉइंट पे स्टक कर गया। और ये स्टक पॉइंट क्या है? क्या? क्वेश्चंस। क्योंकि स्टूडेंट्स कंटेंट कर लेते हैं लेकिन उनको क्वेश्चंस जो है वो नहीं मिलते, अच्छे क्वालिटी वाइज क्वेश्चन जो है उनको नहीं मिलते। और अगर उनको क्वेश्चंस हम प्रोवाइड करें तो डेफिनेटली जब वो क्वेश्चंस के ऊपर कंटेंट को अप्लाई करेंगे, कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे, तो वो कहीं ना कहीं उनका कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता जाएगा। और एग्जाम से थोड़े दिन पहले आपको खुद से अपने अंदर से आवाज आएगी कि हाँ मैं एग्जाम जो है वो क्वालिफाई कर लूंगा या एग्जाम क्वालिफाई कर लूंगी। तो यहां पे मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बताना चाहता हूं कि मैं क्वेश्चंस का पूल जो है वो आपके लिए लेके आया हूं। और इस क्वेश्चन के पूल में होगा क्या, हम लोग आपके लिए एक शेड्यूल लेके आए हैं और ये शेड्यूल होगा वीक वाइज, मतलब मिनिमम 5 to 6 week का मैं शेड्यूल लेके आया हूं। और आपको कम्युनिटी में मैं ऑलरेडी ये पूरे एक वीक का शेड्यूल जो है वो आपको दूंगा। और इस शेड्यूल में होगा क्या, इस शेड्यूल में होगा कि आपको किस दिन कौन से टॉपिक के ऊपर या कौन से सब्जेक्ट के ऊपर क्वेश्चन जो है वो मिलेंगे, मतलब डेट वाइज आपको बता दिया जाएगा कि इस डेट को इस टॉपिक के ऊपर या इस सब्जेक्ट के ऊपर क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि कितने क्वेश्चन डेली आपको मैं 4 क्वेश्चंस जो है वो दूंगा। इन चारों क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना, और ये चारों क्वेश्चंस मैंने पुराने सारे पेपर्स को एनालाइज करके बिल्कुल फ्रेश तरीके से जो है वो नए क्वेश्चंस को डिजाइन किया है। तो इन चारों क्वेश्चंस को आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। अपने आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में शेयर करें, और जो आंसर्स हैं वो आंसर जो कुछ टाइम बाद आपको कम्युनिटी पे ही एक पोस्ट में आपको, नई पोस्ट में आपको मिल जाएंगे। लेकिन सोल्यूशन, एक्सप्लेनेशन, वहां पे स्टूडेंट्स की एक्सपेक्टेशन रहती है कि हमें कहीं ना कहीं मतलब सोल्यूशन जो है वो मिले, पूरा का पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिले। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो पोस्ट आपको मिलेगी जहां पे 4 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, उन्हीं के नीचे आपको वहां पे मिलेगी एक पोलिंग, मतलब वोटिंग काइंड ऑफ। उस वोटिंग में आपको क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 के ऊपर वोटिंग करनी है। और वोटिंग में होगा क्या कि आपको किस क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन चाहिए। और जो टॉप के दो क्वेश्चन होंगे, मतलब जिसको सबसे ज्यादा वोटिंग मिलेगी, उन दो क्वेश्चंस को मैं इवनिंग में उसी दिन सेम डे मैं उनको एक्सप्लेन करके आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा, ताकि आपका जो है एक मतलब कम्युनिकेशन बना रहे। क्योंकि स्टूडेंट्स जो है ना वो ऑनलाइन मेथड में, क्योंकि ऑफलाइन में क्या होता है कि हम प्रॉपर कोचिंग वगैरह में जाते हैं, कोचिंग में क्या होता है कि हमें कंटेंट प्रोवाइड किया जाता है और उसके बाद हमारे पास क्या होता है वहां पे कि कंटेंट प्रोवाइड करने के बाद हमारे पास टेस्ट सीरीज है या क्वेश्चंस हम कहीं ना कहीं अप्लाई करते हैं। लेकिन ऑनलाइन मेथड में यहाँ पे कम्युनिकेशन गैप रह जाता है और उसी गैप को हम यहाँ पे पूरा कर रहे हैं, क्योंकि कंटेंट जो है वो हमने already near about 4 to 5 subjects का हमने प्रोवाइड करवाया है और बहुत सारे आपके पास अवेलेबल है मीडिया जहां पे आप कहीं ना कहीं कंटेंट को कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चंस जो है वो आपको करना बहुत ही जरूरी है। तो मेरा फोकस दोनों चीजों पे होते हैं, कॉन्सेप्ट पे और क्वेश्चन पे। तो कॉन्सेप्ट मैं मान के चल रहा हूं कि आपने ऑलरेडी प्रिपेयर कर लिया, अब क्वेश्चंस की बारी है, तो क्वेश्चंस आप डेफिनेटली करें और चारों क्वेश्चन जो आपको डेली बेसिस पे मिलेंगे वो सारे एक बिल्कुल फ्रेश और नए तरीके के क्वेश्चंस हैं। तो आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को ट्राई करें, कहीं ना कहीं आपको एक आइडिया हो जाएगा, क्योंकि आपको रिवीजन, यहाँ पे आपको रिवीजन भी है, वो रिवीजन भी जो है आपको होती रहेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं आप जब क्वेश्चंस को अप्लाई करेंगे तो आपको वहां पे क्या अप्लाई करना है, कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है। तो जब कॉन्सेप्ट को अप्लाई करोगे तो अपने आप आपको रिकॉल करना पड़ेगा और वहां पे मैंने शेड्यूल में ऑलरेडी दिया हुआ है कि किस टॉपिक के ऊपर आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो डेफिनेटली आप उस टॉपिक को पहले से प्रिपेयर करके रखना ताकि आप चारों क्वेश्चंस को करेक्टली आंसर कर सकें। तो ये मेरा मोटिव है और ये मैं अनाउंसमेंट के थ्रू इसीलिए लेके आना चाहता था ताकि आप पहले से प्रिपेयर करके रखें। और एक छोटा सा मैं रिक्वेस्ट यहाँ पे करना चाहता हूं, क्योंकि इन चीजों में कहीं ना कहीं काफी एफर्ट्स हैं, क्वेश्चन को बनाने में, वीडियोस बनाने में काफी एफर्ट्स हैं, तो थोड़ी सी मैं आपसे कंट्रीब्यूशन चाहता हूं और वो कंट्रीब्यूशन ये है कि आप वीडियो को, सारी वीडियोस को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स के पास हमारा मैसेज जो है वो पहुंच सके। So thank you, all the very best.